Welcome back बच्चों on your channel PNC Adda. आज हम आपके लाए हैं एक बहुत खूबसूरत सा टॉपिक, यह है आपका PotencioMeter. तो बिल्कुल बने रहिएगा वीडियो के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं PotencioMeter. बात करते हैं PotencioMeter की। तो PotencioMeter बच्चों ऐसा डिवाइस है आपके पास या ऐसा अपरेटस है आपके पास जो कि मेजर करता है पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल डिफरेंस अगर आपको नापना है अक्रॉस द कंडक्टर या किसी सेल का पोटेंशियल डिफरेंस नापना है तो वो आपका उसमें काम आता है आपका PotencioMeter. तो रह गई बात, तो बच्चे पूछ सकते हैं, किसी के मन में ये डाउट आ सकता है कि वो तो हमारा वोल्ट मीटर भी इस यही काम करता है, वोल्ट मीटर। तो वोल्ट मीटर भी तो आपका सेम पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं मेजर करता है, तो क्यों जरूरत पड़ी हमें PotencioMeter की? तो बेसिकली वोल्ट मीटर आपका एग्जैक्ट पोटेंशियल डिफरेंस मेजर नहीं कर पाता, इसमें कुछ ना कुछ एरर रह जाता है while measuring the potential difference. जबकि PotencioMeter आपका एग्जैक्ट विथ, uh, वेरी मतलब नो एरर के साथ आपका exact value of potential difference बता सकता है। तो इससे ज्यादा बेनिफिशियल है PotencioMeter in the terms of measuring the potential difference. तो जो एरर था उसको खत्म कर देता है आपका PotencioMeter. सपोज अगर हम कह रहे हैं आपके पास कोई सेल है, ये आपके पास सेल है जिसका ईएमएफ आपका ई है, इसका हमने अगर पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है, इसका, अ, पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है, ये आपका रजिस्टर आर है, this is your volt meter. आप ऐसे कनेक्ट करते हैं वोल्ट मीटर को इन दी पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो अगर आप इसके अक्रॉस अगर इसका पोटेंशियल इसने मेजर करना है वो इस वोल्ट मीटर ने, तो ये आएगा आपका, देखिए बच्चों, V equal to E minus I R. ये आपका पोटेंशियल, यही पोटेंशियल मेजर करता है आपका पोटेंशियल, आपका वोल्ट मीटर। जबकि क्या एग्जैक्ट वैल्यू आपकी V है पोटेंशियल की, जिस इस सेल की क्या एग्जैक्ट वैल्यू जो इसने पोटेंशियल दिया है ये V है? नहीं, एक्चुअल में ये E है। तो ये E ना मेजर करके ये आपका मेजर करता है V, क्योंकि कुछ ना कुछ पोटेंशियल ड्रॉप आया अक्रॉस द रजिस्टर। तो इस एरर को बिल्कुल खत्म कर देता है ये, जो एरर आएगा इस एरर को ये खत्म कर देगा PotencioMeter, और that's why PotencioMeter is beneficial over voltmeter. Voltmeter के भी आपके कई सारे सुविधाएँ हैं आपके पास। आपके पास पहली बात तो वोल्ट मीटर आपके पास बहुत छोटा होता है, इजीली हैंडल करने में आप इसको इजीली हैंडल कर सकते हैं, कहीं पे भी लग सकता है। जबकि PotencioMeter का आपका अपरेटस बहुत बड़ा होता है, काफी बड़ा होता है, ह्यूज बल्क, बहुत बल्कि होता है आपका। तो इस केस में हम PotencioMeter को हम ऐसे बार बार यूज नहीं कर पाते हैं। एक सर्टेन कंडीशन में जहाँ पे आपको एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए पोटेंशियल की, वहीं पर आप मेजर कर सकते हैं, लेकिन बार बार आप इजी टू हैंडल आपका वोल्ट मीटर होता है, हालाँकि हम वोल्ट मीटर का ही यूज करते हैं। लेकिन अगर मैं exact value of potential difference की मेजर करने की बात आए तो उस केस में हम प्रेफर करते हैं टू दी PotencioMeter, क्योंकि जो ई माइनस आई आर है, ये जो I R वाला जो ड्रॉप आया ये इसको खत्म कर देगा आपका, जिसकी वजह से विद हाई एक्यूरेसी आप पोटेंशियल मेजर कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर हमें ई, अगर हमें जो पोटे-, अगर हमने ये डिवाइस ने अगर आपका ई बराबर वी करना है, यानी exact value of potential measure करनी है, तो हम यूज करेंगे PotencioMeter का। तो अब देखते हैं इसका डायग्राम, इसका सेटअप कैसा होता है PotencioMeter का। देखते हैं PotencioMeter का सेटअप बच्चों, देखिएगा। तो यहाँ पे आपके पास PotencioMeter में एक लॉन्ग वायर होती है, बेसिकली 10 मीटर लॉन्ग वायर लेते हैं हम इसमें। आपके पास एक बहुत लंबी वायर होती है, लगभग 10 मीटर के आसपास, दस मीटर चार पाँच छः ऐसी आपकी इतनी लंबी आपकी समथिंग वायर होती है। ये आपके पास वायर है, इसको हम कनेक्ट करते हैं इस वायर को विद द सप्लाई. एक हम इसको सप्लाई से कनेक्ट करते हैं कुछ इस तरीके से। आपके पास भी वोल्ट की सप्लाई है। तो पहली चीज तो आपका जो PotencioMeter है ये आपका यूज होता है in measuring the EMF of the cell. तो अगर आपके पास एक सेल है, नया नया सेल आए हैं आप, आपने उसको मेजर करना है कि इसका ईएमएफ कितना है, तो वो मेजर करते हैं with the help of PotencioMeter. तो पहला जो यूज है इसका बेसिकली, अगर मैं इसके यूज की बात करूं तो used to measure the EMF of the cell, the EMF of the cell, of cell. तो ईएमएफ मेजर करने में काम आता है। अब कैसे मेजर करेंगे हम इसका ईएमएफ इस सेल को? हम क्या करते हैं बच्चों, इस पॉइंट से, तो अगर मैंने कहा कि इसका, इस बैटरी का पोटेंशियल V है, तो ये अपने अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करेगी that is, that would be of V। तो अगर मैं कह रहा हूं सपोज इस पॉइंट के अक्रॉस आपका पोटेंशियल जीरो है, तो इस पॉइंट के अक्रॉस होगा आपका potential V। That's why the potential जो मेंटेन होगा इसके across that is of V volt, higher minus lower, V minus zero is again V। तो यहाँ पे इस पॉइंट पे जीरो तो यहाँ पे भी जीरो होगा, अगर यहाँ पे वी है तो यहाँ पे भी वी पोटेंशियल होगा। अब जिस भी सेल की आपको क्या करना है, ईएमएफ निकालना है, आप उसको कनेक्ट कर देते हैं इस पॉइंट से विद the wire, आप कनेक्ट करते हैं एक सप्लाई से, सप्लाई कहते हैं बैटरी या सेल जो भी कह रहे हैं, जिसका ईएमएफ आपका ई है, और इसको कनेक्ट करते हैं with this small resistor R and this is connected with the galvanometer, और इसके साथ लगी होती है आपके पास जॉकी। तो बेसिकली जॉकी क्यों लगाते हैं? जॉकी हम इसलिए लगाते हैं ताकि हम इसमें नल डिफ्लेक्शन खोज सकें। क्या खोज सकें इसका? Null deflection. I hope so आपको नल डिफ्लेक्शन पता हो क्या होता है नल डिफ्लेक्शन। इससे पहले हमने पढ़ रखा है नल डिफ्लेक्शन के बारे में इन दी मीटर ब्रिज वाले सेक्शन में। तो इससे हम खोलेंगे, खोजेंगे आपका नल डिफ्लेक्शन। ये है आपकी jockey, J stand for jockey. तो आप क्या करते हैं, इस वायर पे इसको खींचते हैं, स्लाइड करते हैं, जॉकी को आप स्लाइड करते हैं इस वायर में, PotencioMeter वायर पे। तो दूसरी बात, जो PotencioMeter की वायर है ये रेजिस्टेंसलेस नहीं होती, इस बार इसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा आपके पास। हम कह रहे हैं लेट दी रेजिस्टेंस जो है इसका आर ओम पर मीटर है, इस वायर का जो रेजिस्टेंस है that is your R ohm per metre. तो रेजिस्टेंसलेस वायर नहीं है इस बार, आपके पास रेजिस्टेंस है इस वायर का। हालाँकि ये जो वायर है, जबकि ये वायर है, ये वाली वायर आपके रेजिस्टेंसलेस है, तो ये ना समझें कि वायर रेजिस्टेंसलेस है। इस वायर के अक्रॉस भी इसका मतलब है यहाँ पे इस बार पोटेंशियल ड्रॉप आएगा। तो हम ये क्या, ये जॉकी को इसके पास स्लाइड करते हैं, इस वायर के ऊपर स्लाइड करते हैं, इस वायर के ऊपर चलाते हैं और नल डिफ्लेक्शन खोजते हैं। नल डिफ्लेक्शन आपके पास वो वो पॉइंट है जहां पे आपका इस वाले सर्किट में आपका करंट फ्लो होता है जो कि जीरो है, माने कि आई जी आपका जीरो होता है। I G is the current flowing in the this circuit. Galvanometer वाले सर्किट में आपके पास जो करंट मिलेगा उसकी वैल्यू आपके पास जीरो होगी, यानी जो गैल्वेनोमीटर है ये जीरो डिफ्लेक्शन शो करेगा, इसमें जो निडल होगी वो जीरो की तरफ को पॉइंट करेगी। तो इसको हम बोलते हैं नल डिफ्लेक्शन। नल डिफ्लेक्शन का मतलब है आपके पास जो करंट है इस सर्किट में वो नहीं फ्लो कर रहा है। तो दूसरी चीज जो डिफाइन की जाती है इस केस में, इस वायर के केस में हम डिफाइन करते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। देखिएगा बच्चों, potential gradient, potential ग्रेडियंट। क्या चीज है ये? पोटेंशियल ग्रेडियंट। हमने यहाँ पे जो वायर ली है इसको हमने रेजिस्टेंस लेस वायर नहीं है आपकी। हम कह रहे हैं सपोज आपके वी लेंथ पे आपका जो लेंथ है इसकी, इसकी लेंथ आपकी लेंथ एल है, दैट इसकी जो लेंथ है आपकी एल है। हम कह रहे हैं इसका एल लेंथ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस है that is from zero to V, यानी जो पोटेंशियल है, पोटेंशियल में जो डिफरेंस है that is your V. L length पे इसका जो पोटेंशियल वेरी कर रहा है फ्रॉम जीरो टू वी। तो अगर मैं बात करूं इसके यूनिट लेंथ पे, यानी एक मीटर वायर पे, एक मीटर अगर दस मीटर की वायर है तो मैं पूछूं अगर एक मीटर वायर पे, तो अगर यूनिट लेंथ की बात करूं तो इस बार जो पोटेंशियल होगा दैट वुड बी आप, आपका V upon L. L length में पोटेंशियल we है तो यूनिट लेंथ में आपका पोटेंशियल होगा वी अपॉन एल। वहीं अगर मैं बात करूं कोई भी एक जनरल पॉइंट, सपोज हमने ये पॉइंट ले लिया, this is your point P, ये अगर आपका एल वन मीटर दूर है, एल वन डिस्टेंस दूर है, एल वन डिस्टेंस दूर है, तो इस पॉइंट में अगर मैं इसके पोटेंशियल की बात करूंगा तो मैं बोलूंगा कि एल वन दूरी पे आपके पास जो पोटेंशियल होगा वो कितना होगा, that would be V upon L times of L one. V upon L times of L one. आप वी अपॉन एल को सिंपली मल्टीप्लाई कर लेंगे एल वन से, सिंपल यूनिटरी मेथड। तो this V upon L potential drop per unit length is known as your potential gradient. इस वी अपॉन एल को हम बोलते हैं बच्चों पोटेंशियल ग्रेडियंट, यानी potential drop, potential drop across wire, across wire upon length को ही हम बोलते हैं बच्चों आपका पोटेंशियल ग्रेडियंट। तो दिस शोज, ये जो आपके पास ये जो रिलेशन आया, दिस शोज आपका एल वन दूरी पे आपका जो पोटेंशियल है that is V upon L times of L one. आपका एल वन दूरी पे आपके पास जो potential, potential gradient times of L one, this is your V upon L, this is your potential gradient, potential gradient times of L one. इसको आप नोट कर लें बच्चों, फिर हम इसको इरेज करने जा रहे हैं, फिर आपको और चीज़ दिखाते हैं इसमें आगे, फिर हम इसका ई एम एफ कैसे निकालेंगे। तो इसको आप नोट कर लीजिए, फिर इसको हम इरेज कर रहे हैं। तो देखें, तो हमने देखा पोटेंशियल ग्रेडियंट, जो हमने देखा potential gradient that was your V, आपका वी अपॉन एल को हम बोलते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। अगर हम इसको मल्टीप्लाई कर लें एल वन से, तो एल वन पॉइंट पे आपको एल वन डिस्टेंस पे आपको पोटेंशियल की वैल्यू मिल जाएगी। अब चलते हैं अपने इस वाले पॉइंट पे, जो हम जॉकी पे, this is was your null deflection, वो पॉइंट जहां पे आपका इस वाली वायर पे आपका जो करंट है वो कि फ्लो नहीं कर रहा है, तो दिस इज योर डिफ्लेक्शन। तो ये आपका सर्किट है। तो गैल्वेनोमीटर में आपका कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा है, यानी गैल्वेनोमीटर जो जीरो रीडिंग शो कर रहा है। अच्छा, अगर जीरो रीडिंग शो कर रहा है तो इसका मतलब आई आपका जो करंट है, आई जो है आपका दैट इज योर जीरो, यानी करंट आपके पास इस वाले सर्किट में आपके पास जीरो है। तो अगर मैं इसका पोटेंशियल लिखूं, इस वाले सेल का अगर मैं पोटेंशियल लिखूं इसके अक्रॉस, तो अगर सपोज हम कह रहे हैं कि इस पॉइंट पे अगर आपके पास जीरो पोटेंशियल है तो इस पॉइंट पे होगा आपके पास ई, अगर यहाँ पे जीरो पोटेंशियल है तो यहाँ पे होगा आपके पास ई। अब सडनली यहाँ पे क्या आ गया आपके पास, रजिस्टेंस आ गया, रजिस्टर आ गया, तो पोटेंशियल ड्रॉप होगा। तो पोटेंशियल ड्रॉप जो आएगा आपके पास इस पॉइंट पे जो पोटेंशियल होगा that would be your E minus I R. I is the current, जो भी करंट इसमें फ्लो कर रहा है। लेकिन हमें पता है यहाँ पे जो करंट है यानी आई की वैल्यू है दैट इज जीरो, यानी ये पूरा टर्म आपका क्या हो गया, जीरो हो गया बच्चा लोग। तो ये पूरा टर्म आपके पास जीरो हो गया, यानी इस पॉइंट का पोटेंशियल भी आपके पास क्या मिला, ई मिला। तो रेजिस्टेंस होने के बावजूद भी आपके पास पोटेंशियल ई ही मिला, क्योंकि आपका जो करंट है वो जीरो है, नल डिफ्लेक्शन है यहाँ पे। तो इस पॉइंट पे भी ई है आपका ईएमएफ, तो इस पॉइंट पे ई, इस पॉइंट पे भी, तो हर पॉइंट में आपका ईएमएफ ई रहेगा। तो इस पॉइंट तक का ईएमएफ आपका क्या रहा, ई रहा, पोटेंशियल आपका रहा ई। इससे इस वाले पॉइंट तक का, इस वाले पॉइंट पर जहां पे जॉकी मीट करी डिफ्लेक्शन पॉइंट तक का आपके पास ईएमएफ क्या रहेगा, ई रहेगा बच्चों। लेकिन हमने with the help of potential gradient आपका पोटेंशियल हमने निकाला है इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे एल वन डिस्टेंस पे जहां पे आपकी जॉकी ने आपका जीरो डिफ्लेक्शन शो करा, वहां पे हमने ऑलरेडी आपका with the help of potential gradient से हेल्प से हमने पोटेंशियल निकाला है। तो इसका मतलब है V upon L times of L one आपका होगा ई के बराबर। तो ऐसे आपने कैसे आपने ईएमएफ निकाल सकते हैं इसके हेल्प से आप, तो आपका ईएमएफ निकल जाएगा। तो ईएमएफ हो जाएगा आपका V L one upon L, where L is the total length of the potentiometer wire. L one वो पॉइंट है जहां पे आपका जीरो डिफ्लेक्शन शो करा, वो हम रीडिंग देख लेंगे विद द हेल्प ऑफ आपकी स्केल लगी होती है इसके नीचे आपके PotencioMeter की, और V is your potential across the battery, जो आपकी बैटरी लगी थी उसका कितना पोटेंशियल है। तो इस, इसके हेल्प से आपने देखा कैसे हम एक्यूरेटली आपका EMF ऑफ द सेल निकालेंगे। तो क्योंकि ये नल डिफ्लेक्शन के बे-, पे बेस्ड है इसलिए बिल्कुल एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ ईएमएफ बताएगा। तो एग्जैक्ट वैल्यू कितनी है इसकी, इस सेल ने कितना ईएमएफ दिया आपको एग्जैक्ट, तो ये बताएगा। तो कोई भी डिक्रीजमेंट जो है ई माइनस आई आर, ये तो आपका पूरा जीरो हो गया ना, तो दैट्स वाई ये जीरो हो रहा है, इसलिए ये आपको एग्जैक्ट वैल्यू दिखा रहा है। तो ये आपका बड़ा सा अपरेटस बनता है, जबकि वोल्ट मीटर आपका छोटा अपरेटस बनता है, छोटा सा अपरेटस है, वो इजी टू हैंडल होता है। हालांकि ये आपका अपरेटस काफी बड़ा होता है, तो इसको हम, इसको हम बार-बार यूज में नहीं लेते हैं। तो देखते हैं अब इसका हम सेकंड यूज PotencioMeter का। उससे पहले हम इसमें एक दो क्वेश्चंस कर लेते हैं इससे रिलेटेड, इस वाले टॉपिक से जो हमने पढ़ा इसमें ईएमएफ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हम न्यूमेरिकल्स बना लेते हैं, फिर चलते हैं इसके अगले यूज पे। तो चलिए बच्चों, ये आपके पास क्वेश्चन है, आप इसको सॉल्व कर रहे हैं, इसको बना लें, फिर इसको सॉल्व कर लीजिए, फिर मेरा आंसर देखिएगा। तो आपको पहले मैं एक्सप्लेन कर लेता हूँ क्या है। ये आपको बैटरी दे रखी है, ये आपको इसके साथ रेजिस्टेंस लगा है तीन ओम का, ये आपके पास लेंथ ऑफ PotencioMeter वायर है जिसकी जो लेंथ है आपके पास टेन मीटर की लेंथ है, और इसका रेजिस्टेंस आर ओम पर मीटर है। पर मीटर के हिसाब से इसका जो रेजिस्टेंस है ये दो ओम पर मीटर के हिसाब से बढ़ रहा है।
और सेकंड आपके पास जो सेल लगा है इसका that is your four volt E M F जिसका फोर वोल्ट है, इसके साथ आपका इंटरनल एक और रेजिस्टेंस लगा है, छोटा सा रजिस्टर लगा है इसके साथ टू ओम का, ये आपका गैल्वेनोमीटर है। और जो आपका डिफ्लेक्शन मिल रहा है that is at the distance L one दूरी पे आपका डिफ्लेक्शन मिल रहा है। आपको यही एल वन निकालना है, इसी लेंथ की वैल्यू निकालनी है एल वन। तो आप इसको करें। तो पहली चीज़ तो हमें इसमें इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बताना होगा कितना है कि इसके और इसके अक्रॉस कितना पोटेंशियल है। तो ये 20 वोल्ट की सप्लाई है। तो देखिएगा इस पॉइंट में अगर बच्चों आपके पास जीरो वोल्ट अगर सपोज हम कह रहे हैं इसके अक्रॉस जीरो है तो इसके अक्रॉस होगा ट्वेंटी, बीच में आ गया आपका इस बार रजिस्टर, तो रजिस्टर के कारण कुछ ना कुछ आपका पोटेंशियल में डिक्रीजमेंट आएगा, ड्रॉप आएगा। तो अगर हम देखें ये वाला रजिस्टर और ये आपके पास वायर है, ये दोनों वायर और ये आपके इन दी सीरीज कॉम्बिनेशन के फॉर्म में आपके लगे हुए हैं। देखिए सीरीज कॉम्बिनेशन दिख रहा होगा आपको, ये वायर इसका जिसका रेजिस्टेंस आपका टू ओम है और ये थ्री है। तो ऐसा ये आपका ऐसा समझ लीजिए, इस वायर को आप समझ लीजिए एक रजिस्टर समझ लीजिए जिसका जो रजिस्टर है that is two ohm per metre. तो टू ओम है इसका रजिस्टर और इसका है तीन ओम। तो तीन और दो पाँच सीरीज कॉम्बिनेशन अगर हम आर नेट निकालें यहाँ से तो ये हो जाएगा आपका तीन और दो पाँच, फाइव ओम। तो आर नेट आया आपका फाइव ओम। यहाँ से अगर हम करंट निकाल लें तो आई हो जाएगा आपका V over R by the Ohm's law. तो पोटेंशियल जो है आपका ट्वेंटी है, रजिस्टर है आपका फाइव, तो आई आपका आएगा फोर एम्पियर, यानी जो करंट फ्लो करेगा इस वाले ऊपर वाले सर्किट में आपका फोर एम्पियर का करंट फ्लो करेगा। तो ये वाले सर्किट से आपका फोर एम्पियर का करंट निकलेगा। इसको जिस तरीके से इस वायर से ऐसे होते हुए कुछ ऐसे जाएगा, फोर एम्पियर का करंट निकल रहा है। तो अब हमें निकालना है इस वायर के across potential difference, potential drop कितना है इस वायर के अक्रॉस। तो अगर हम फिर से ओम्स लॉ लगाएं, V equals to I R, current है इस वायर का आपके पास, करंट फ्लो कर रहा है फोर एम्पियर का करंट है, रेजिस्टेंस है इसका टेन, तो टेन फोर ज़ा फोर्टी, तो फोर्टी वोल्ट आपको जो पोटेंशियल आएगा दैट इज फोर्टी. तो अगर यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे है फोर्टी, फोर्टी वोल्ट। तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप ले लिया आपने, जीरो से लेके फोर्टी तक वेरी कर रहा है आपका। तो आपके पास V आ गया, V आ गया आपके पास पोटेंशियल V आ गया, लेंथ आपको पता है टेन मीटर है, E पता है, तो आप निकाल सकते हैं L1। तो हमारे पास रिलेशन था V upon L times of L one बराबर E। तो V है आपके पास जीरो से लेके फोर्टी तक वेरी करा तो फोर्टी हो गया, लेंथ है आपकी टेन, एल वन आपने निकालना है, ई एम एफ आपको देखा है फोर वोल्ट, तो एल वन आप निकाल सकते हैं यहाँ से, आपका जीरो से जीरो कैंसिल हो गया तो एल वन हो जाएगा आपका वन मीटर। तो लेंथ आएगी आपकी बच्चों वन मीटर, तो लेंथ आ गई आपकी वन मीटर। तो देखिएगा बच्चों इस वाले रेजिस्टेंस का कोई रोल था ही नहीं यहाँ पे, जो मैंने टू ओम का रजिस्टर लिया था आपका स्मॉल रजिस्टर टू ओम का लिया था, इसका कोई मतलब नहीं था यहाँ पे, क्योंकि इसमें तो कोई करंट फ्लो कर नहीं रहा है, तो इसके अक्रॉस ड्रॉप तो कुछ आएगा नहीं, क्योंकि this is based on your null deflection. Null deflection में इस वाले में कोई करंट नहीं मिलता आपको, तो आपका अब जो ई है ये सिर्फ इस पर डिपेंड करेगा ना कि टू ओम पे। तो टू ई है आपका that is your four volt.
तो कैसे हमने एक सर्किट को कंप्लीट किया, हमने इसके अक्रॉस इसकी लेंथ निकाली, नल डिफ्लेक्शन का पॉइंट निकाला, that would be a 1 metre, यानी यहाँ से अगर हम मेजर करें स्केल से तो 1 मीटर दूर मिलेगा हमें नल डिफ्लेक्शन। ये रहा आपके पास अगला क्वेश्चन। तो इस बार आपको फिर से इसमें एल वन दिखाना है, एल वन निकालना है। तो ये आपको ई एम एफ दे रखा है, जो बैटरी जो सेल कनेक्ट किया है हमने, that is for 4 volt. ये आपके पास इसका रजिस्टर है, एक रजिस्टर जोड़ा है हमने इसके साथ जिसका रजिस्टर आर है, small R, this is your galvanometer. और इसको हमने कट किया है इस वाले ऊपर वाले सर्किट को हमने 10 वोल्ट सप्लाई से। तो आपको इसमें फिर से निकालना है नल डिफ्लेक्शन, यानी एल वन निकालना है आपने। तो करें इसको, तो स्टार्ट करते हैं फिर इसका एक्सप्लेनेशन। तो देखिएगा बच्चों कैसे करेंगे इसको अगर हम, तो पहली बात तो आपको पोटेंशियल डिफरेंस चाहिएगा, इस वायर के अक्रॉस कितना पोटेंशियल ड्रॉप आया। तो अगर सपोज हम कह रहे हैं यहाँ पे पोटेंशियल 0 है तो यहाँ पे 10 है, तो यहाँ पे 0 है, तो इस बार आपका कोई रजिस्टर भी नहीं लगा है इसके साथ, तो यहाँ पे ऑब्वियसली आपका 10 होगा। तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस जो हमें मिला that is of your 10, तो यानी वी हमें इस बार मिल गया आपके पास 10। अब रही बात हमें ये निकालना है, क्या पहले हम ये चेक करें क्या ये सर्किट आपका अपरेटस जो आपने लगाया क्या ये सिस्टम सही है। अगर हम इसके अक्रॉस ई एम एफ लिखें यानी पोटेंशियल ड्रॉप लिखें, इस सेल के ई एम एफ के अक्रॉस अगर हम पोटेंशियल ड्रॉप लिखें तो कैसे लिखेंगे बच्चों, दिखेगा। अगर यहाँ पे 2 वोल्ट है तो यहाँ पे 0 है, तो इसका मतलब है यहाँ पे होगा आपका इस साइड को, तो यहाँ तक का आपके पास 0 है पोटेंशियल, तो यहाँ पे हम एडजस्ट करेंगे that is your minus two, minus two. तो इसका मतलब है ये माइनस टू आया, तो इस वायर, इस पूरे के वायर के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा ये रहेगा, ये माइनस टू रहेगा, क्योंकि इसके हर पॉइंट के अक्रॉस यहाँ भी माइनस टू, यहाँ भी माइनस टू, हर जगह पे माइनस टू रहेगा। तो क्या ये माइनस टू रीडिंग शो कर पाएगा, क्या ये इसको एजम इसको रीड कर पाएगा? क्योंकि हमारी जो रीडिंग है दैट इज फ्रॉम 0 से लेकर 10 तक की है। पोटेंशियल की जो हमारे पास जो वैल्यू है इस वायर में दैट इज फ्रॉम 0 से लेकर 10, लेकिन हमारा जो पोटेंशियल है दैट इज माइनस टू। तो 0 से लेकर 10 के बीच में तो कहीं पे माइनस टू आता ही नहीं है। 0 के बाद 1 आएगा, 2 आएगा, 3 आएगा, 4 आएगा, 5 आएगा, 6 आएगा, 7 8 आएगा, 8 आएगा, 9 आएगा, 10 आएगा। माइनस टू तो इसके बीच में कहीं लाई नहीं कर पाएगा। मतलब कि इसका मतलब है ये जो रीडिंग है ये यहाँ पे शो हो नहीं पाएगी। पोटेंशियल जो ड्रॉप है माइनस टू, तो ये यहाँ पे तो लाई नहीं कर पाएगा इस वाली वायर पे। तो इसका मतलब है ये जो आपका सर्किट जो आपने जोड़ा है ये आपने गलत जोड़ा है। तो इसका मतलब है आपने जो टर्मिनल है ये ऐसे ना करके आपने इसको कुछ ऐसे ऐसे जोड़ना पड़ेगा वायर के साथ। तो अगर आप अब देखें तो अब ये हो जाएगा आपका, अगर यहाँ पे 0 है तो यहाँ पे हो जाएगा आपका 2। ऐसे जोड़ना है कुछ ऐसे, ये छोटा वाला ऐसे, बड़ा वाला ऐसे। तो यहाँ पे 0 है तो यहाँ पे फिर हो जाएगा आपके पास 2। तो तब जाके आपका सर्किट सही है। अब 2 आपका शो कर सकता है। तो इस केस में अब आपको 2 मिल जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको 2 मिल जाएगा क्योंकि 0 से लेकर 10 के बीच में 2 तो कहीं ना कहीं लाई करेगा ही करेगा।
तो अगर आप यहाँ से निकालें बैलेंस, अगर हम नल डिफ्लेक्शन से निकालें तो ये हो जाएगा V upon L time times of L one बराबर योर दो वोल्ट के बराबर बराबर ई। तो वी है आपका जीरो से लेकर टेन, टेन अपॉन लेंथ है इसकी टेन मीटर की वायर है, टाइम्स ऑफ एल वन बराबर टू, तो एल वन आ जाएगा आपके पास टू मीटर, यानी दो मीटर दूर आपका नल डिफ्लेक्शन आपको मिलेगा। तो किस बात का ध्यान रखना है आपने, ये आपने ध्यान रखना है कि आपने जो टर्मिनल है बैटरी का नेगेटिव को नेगेटिव के साथ सेम सेम डायरेक्शन में होंगे, सेम तरीके से लेके जाएंगे, नेगेटिव नेगेटिव टर्मिनल के साथ जोड़ा जाएगा, ना कि पॉजिटिव से, क्योंकि उस केस में आपका ई एम एफ की वैल्यू अलग हो जाएगी जो कि इस रीडिंग में आपको नहीं मिलेगी। तो आपके पास अगला क्वेश्चन ये रहा बच्चों, तो आपको निकालना है बेसिकली इसमें फिर से एल वन निकालना है। दस मीटर के पास आपको PotencioMeter की वायर दे रखी है जिसका जो रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ है that is one ohm per metre है, और इस जो आपके पास जो ये सप्लाई है इसका जो पोटेंशियल है that is twenty volt, one ohm के रजिस्टर के क्रॉस कनेक्टेड है। आपका जो सेल जिसका आपको पोटेंशियल आपको निकालना होता है that is your four बारह वोल्ट, इस बार आपको ई एम एफ गिवन है सेल का फिर से, और इसको कनेक्ट किया है across the small resistor R, और ये आपका गैल्वेनोमीटर है, तो आपको एल वन फाइंड करना है। तो करते हैं इसको सॉल्व करते हैं, चलिए देखिएगा। तो सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा potential drop across the wire, यानी पोटेंशियल डिफरेंस निकालना पड़ेगा आपको इस पोटेंशियल मीटर, PotencioMeter वायर के अक्रॉस। तो उसके लिए पहले आपको आर नेट निकालना पड़ेगा, आर इक्वलेंट आर नेट निकाल लें। तो अगर आप देखें इसका जो रेजिस्टेंस है दैट इज वन ओम, इस वाली वायर का आपका वन ओम का रेजिस्टेंस है, तो वन और ये वन आपके दोनों साथ साथ सीरीज में हो गई, सीरीज कॉम्बिनेशन ऐसा कर लें। इस वायर को एक रेजिस्टेंस मान लेना सिंपल, ये जो आपकी वायर है इसको आपने रेजिस्टेंस मान लें एक ओम का, ये आपके पास ट्वेंटी वोल्ट की सप्लाई लगी थी और साथ में आपके पास एक छोटा सा रजिस्टर था, तो वन ओम और वन ओम ये आपके सीरीज में हो गए, तो ये वायर हो गई। वायर को मैंने कुछ इस तरीके से दिखा दिया आपका, तो ये सिर्फ समझने के लिए था आपके पास। तो वन और वन हो गए आपके सीरीज में, सीरीज में हो गए हैं। तो फिर हम क्या कर सकते हैं बच्चों इसमें, तो सीरीज में हो गए तो आप उसको डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं, वन और वन हो गया आपका टू, तो ये हो जाएगा आपके पास one plus one, one plus one ये हो गया आपके पास टू। तो आर इक्वलेंट इसके अब ऊपर वाले सर्किट का जो आर इक्वलेंट आया, ये वाले सर्किट का बच्चों दिखेगा, इसका जो आर है that is your two ohm. नीचे वाले सर्किट को ना ले क्योंकि इस वाले में आपका करंट क्या है, जीरो है, तो एक ऐसे ये आपका ऐसा सेपरेट सर्किट काम करेगा, आपका इसका सर्किट का को अलग लेंगे और इस वाले सर्किट को हम अलग डील करेंगे इसमें, क्योंकि इस वाले सर्किट में आपका क्या है, नल डिफ्लेक्शन शो कर रहा है। नल डिफ्लेक्शन मतलब इस वाले करंट में तो करंट आपका फ्लो ही नहीं कर रहा है, तो इस वाले सर्किट को हमने सेपरेट कर दिया, सेपरेट सॉल्व कर रहे हैं, और इस वाले सर्किट को आप सेपरेट सॉल्व करें। तो आप सेपरेटली अगर सॉल्व कर रहे हैं तो ये वन ओम और ये वन ओम, वन और वन टू ओम का रेजिस्टेंस हो गया आपका। तो पहले सबसे पहले करंट निकालें तो करंट हो जाएगा आपका I equal to V over R, V है आपका ट्वेंटी, आर है आपका टू, यानी टेन, टेन एम्पियर का, टेन एम्पियर का आपका करंट फ्लो कर रहा है इस वाले सर्किट में, यानी यहाँ जो करंट फ्लो कर रहा है आपका बच्चों that is your four ampere, sorry one ampere का करंट फ्लो कर, टेन एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है, टेन एम्पियर का, टेन एम्पियर का आपका करंट फ्लो कर रहा है। तो अब आपको निकालना है potential difference across this, this wire. तो इसके अक्रॉस अगर पोटेंशियल डिफरेंस निकालें तो रेजिस्टेंस है इसका आर वन ओम, और करंट है आपका आई है आपका टेन, तो वी हो जाएगा आपका आई इंटू आर, तो ten into one again is your ten volt. तो यानी कि इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल है that is of ten volt. Ten volt potential है तो इसका मतलब है अगर यहाँ पे इस बैटरी के अगर मैं यहाँ पे कह रहा हूँ अगर जीरो है पोटेंशियल, क्योंकि अगर इस वाली सेल पे अगर मैं देखूँ यहाँ पे पोटेंशियल जीरो है तो यहाँ पे भी जीरो, यहाँ तक का ट्वेंटी था और यहाँ पे अगर हम बढ़ रहे हैं तो यहाँ पे है आपका टेन, क्योंकि इस वाले वायर के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप है दैट इज योर टेन, तो जीरो से लेकर टेन तक का शो कर सकता है आपकी ये अलग। तो ऐसे ऐसे धीरे धीरे करके आप यहाँ से जैसे आगे बढ़ रहे हैं तो आपका पोटेंशियल बढ़ रहा है और कहाँ तक का वेरी कर रहा है आपका टेन तक का, तो जीरो से लेकर टेन तक का वेरी कर रहा है। बस अब क्या है, अब आप सिंपल फॉर्मूला लगा लें, V upon L times of L one बराबर आपका ई एम एफ के बराबर होता है, बराबर ई। तो वी है आपका जीरो से लेकर टेन तक वेरी का, तो वी हो गया आपका टेन, लेंथ है अगेन आपकी टेन, एल वन है आपका, एल वन आपको निकालना है, ई है आपका ट्वेल्व वोल्ट। अच्छा दूसरी बात अगर आप गौर करें, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पोटेंशियल वेरी कर रहा है आपका जीरो से लेके टेन, लेकिन आपको कितना दे रहा है ई एम एफ बारह, तो क्या ये बारह शो कर पाएगा इसमें? क्या बारह आएगा जीरो से लेके टेन के बीच में कहीं पे बारह वोल्ट आएगा आपके पास पोटेंशियल? तो हम कहेंगे नहीं आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि ये जो रीडिंग जो आपकी है दैट इज बिटवीन जीरो से लेके टेन, जीरो आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, जीरो आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, four, up to so on, up to ten तक आएगा। टेन तक तक ही पोटेंशियल ये मेजर कर सकता है, उसके बाद तक पोटेंशियल ये मेजर नहीं कर पाएगा। तो इसका मतलब है आपके पास ये पोटेंशियल ज़्यादा है जबकि potential drop across the wire आपके पास कम है। तो ये केस भी आपका पॉसिबल नहीं है, तो ये केस भी आपका पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसमें रीडिंग ही उतनी नहीं है, उतने तक ये जा ही नहीं रहा है आपका पोटेंशियल ड्रॉप। तो यहाँ से हमने दो कंडीशन देखी है बच्चों। पहली बात तो हमने देखना था कि कनेक्शन आपके प्रॉपरली होने चाहिए। कनेक्शन आपके प्रॉपर मतलब आपका जो सेम टर्मिनल आपके सेम साइड को होंगे। यहाँ पे आपका नेगेटिव टर्मिनल छोटा टर्मिनल छोटे टर्मिनल के साथ लगा होगा, बड़ा बड़े के साथ। सेकंड हमने ये देखना है कि जो ईएमएफ है, ईएमएफ ऑफ the cell, जिसका हमें ईएमएफ निकालना है, ये जो ईएमएफ है ये इस पोटेंशियल ड्रॉप से ज़्यादा होना चाहिए। ये जो ईएमएफ है इस वायर के पोटेंशियल ड्रॉप से ज़्यादा होना चाहिए, नहीं तो फिर रीडिंग ही आप मेजर नहीं कर पाएंगे। ये वेरी कर रहा है जीरो से लेकर टेन और हम मेजर करने जा रहे हैं बारह, कैसा हो सकता है? प्रैक्टिकली पॉसिबल कहाँ है? जीरो से लेकर टेन तक की रीडिंग दिखा रहा है आपको पोटेंशियल की और आप मेजर करने जा रहे हैं बारह, तो पॉसिबल नहीं है। तो दूसरी कंडीशन ये है कि EMF of the cell should be greater than the potential drop across the wire, potential drop across the wire. तो this is also not possible. तो अब हम इसको समराइज करते हैं। इस PotencioMeter में हमने जो दो चीजें सीखी, तो इसमें से हमने बच्चों दो चीज़ें सीखी। पहली चीज़ तो हमने देखी कि आपके पास जो टर्मिनल है बैटरी का, हायर पोटेंशियल हायर पोटेंशियल के साथ, लोअर पोटेंशियल लोअर पोटेंशियल के साथ होना चाहिए सेम डायरेक्शन में आपका। सपोज आपके पास, जैसे आपके पास ये बैटरी थी हमारे पास, ये आपके पास पोटेंशियल था, ये आपके पास PotencioMeter था, ये आपके पास PotencioMeter की वायर थी, और यहाँ पे हम आपका सेल कनेक्ट कर रहे थे जिसका भी हमें ईएमएफ निकालना था।
ये आपका रजिस्टर था इसके साथ, ये आपका गैल्वेनोमीटर था, इस तरीके से आपका PotencioMeter जो था। तो ये ए और बी आपके PotencioMeter वायर है। तो ये सेल और ये सेल का आपके पास जो पोटेंशियल है, हायर पोटेंशियल हायर के साथ, लोअर लोअर के साथ, अगर आप ऐसे कनेक्ट कर देंगे तो ये आपका PotencioMeter इसमें आपका वर्क नहीं कर पाएगा, आपकी रीडिंग नहीं शो कर पाएगा इस केस में। तो आपको क्या करना है, पहली चीज़ तो आपके टर्मिनल आपके एक्यूरेट होने चाहिए, पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ, नेगेटिव नेगेटिव के साथ क्या होगा आपका। तो पहली चीज़ तो आपका कनेक्शन प्रॉपर होना चाहिए, कनेक्शन आपके प्रॉपर प्रॉपरली ओरिएंटेड, हम इसको बोलते हैं प्रॉपरली ओरिएंटेशन होना चाहिए आपका कनेक्शन का। तो connections should be properly oriented. Second अगर हम बात करें, सेकंड हम हमने ये पढ़ा कि जो potential drop across the wire है, यानी potential drop across potentiometer wire, across wire should be greater than EMF of the cell, should be greater than EMF of the cell. जो हमारा जो हम सेल कनेक्ट कर रहे हैं उसके EMF से बड़ा होना चाहिए, should be greater than the EMF of cell, EMF of the cell, क्योंकि ये ज़्यादा, ये ज़्यादा आपका, ये आपका सॉरी कम होना चाहिए, जबकि इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल है वो आपका ज़्यादा होना चाहिए, तभी आपको इसके बीच में आपको इसकी वैल्यू मिलेगी। कई बुक्स में आपका ऐसा भी लिखा होता है कि ये आपसे E1 बोल दिया, suppose this is your E2। कई बुक्स में आपका ऐसा भी लिखा होता है कि E2 should be greater than E1। हालांकि ये एक्सपेक्ट भी आपका सही है, अगर ये तब सही है जब आपका इसके अक्रॉस कोई रजिस्टर नहीं लगा है। तो ये आपका डिपेंड करता है, अगर आपका यहाँ पे अगर कोई रजिस्टर लग जाए, सपोज are आपका रजिस्टर लग जाए, तो इस केस में आप E1 नहीं कहेंगे, तो इस केस में हम देखेंगे पोटेंशियल ड्रॉप, क्योंकि इस रजिस्टर के, के, के थ्रू ही आपके इस वायर में आपका पोटेंशियल ड्रॉप आता है, क्योंकि इसके वजह से ही आपका पोटेंशियल ड्रॉप कुछ घट जाता है। अगर रजिस्टर नहीं है, अगर रजिस्टर नहीं होगा तो यहाँ पे अगर जीरो पोटेंशियल है तो यहाँ पे पोटेंशियल होगा आपका E1। अगर यहाँ पे पोटेंशियल, अगर आपका रजिस्टर आता है तो इस रजिस्टर की वजह से यहाँ पे आपका पोटेंशियल ड्रॉप बिगड़ जाता है, that is E one minus I times of R. तो ये जो पोटेंशियल ड्रॉप है E one minus I times of R, E one minus I times of R should be greater than your E two, should be greater than your E two. तो ये जो पोटेंशियल ड्रॉप है ई टू, ये आपका बड़ा होना चाहिए, ये हमने ऐसे नहीं होना चाहिए। आपका जो पोटेंशियल ड्रॉप है, या कि यहाँ हम ये कह सकते हैं कि आपका E one is greater than E two, ये आपका बुक्स में लिखा होता है, ये आपका बुक्स में मेंशन किया होता है E two, E two, sorry E one should be greater than E two, जबकि एक्चुअल में होना चाहिए था पोटेंशियल ड्रॉप। ये कब वैलिड है? जब आपका इसके अक्रॉस को रजिस्टर नहीं लगा है। अगर रजिस्टर लगा है तो ये इसके पोटेंशियल, इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप में फर्क डालता है। तो E one minus I R की वैल्यू आपकी बड़ी होनी चाहिए as compare to E two, तो तभी आप शो कर सकते हैं, इसमें रीडिंग आपको मिल जाएगी। तो ये दो चीजें आपने ध्यान में रखनी है वाइल कनेक्टिंग दी सर्किट।
तो हमने ये देखा बच्चों कैसे हम EMF of the cell निकाल सकते हैं by the help of PotencioMeter। आगे बात करते हैं PotencioMeter में, तो PotencioMeter के हमने ये देखा कि जो इसकी वायर है जनरली चार मीटर, पाँच मीटर, छः मीटर, अब तो दस मीटर कितने भी मीटर की हो सकती है आपकी। तो अगर आपके पास चार मीटर, पाँच मीटर, छः मीटर की वायर है तो आपके पास जो अपरेटस है काफ़ी बड़ा हो जाएगा। काफ़ी बड़ा हो जाएगा मीन्स आपका हो सकता है कि एक बड़े से रूम से भी ज़्यादा बड़ा हो जाए। तो इतना बड़ा अपरेटस इजी टू हैंडल करने में आपको काफ़ी डिफिकल्टीज होगी। तो इसलिए इसी PotencioMeter को एक्चुअल जो डायग्राम है वो कुछ इस तरीके से मॉडिफाइड किया जाता है। आपके पास आप सिंपल एक स्ट्रेट वायर नहीं लेते टेन मीटर की या सिक्स मीटर या फोर मीटर की, आपके पास स्ट्रेट वायर नहीं होती है, जबकि ये वायर आपकी फोल्ड रहती है, इस, इस तरीके से फोल्ड रहती है। सपोज यहाँ पे आपकी एक स्ट्रिप लगी होगी कॉपर स्ट्रिप्स, तो ये आपकी कुछ इस तरीके से फोल्ड रहती है बच्चों, ये इस तरीके से हम इसको फोल्ड करके रखते हैं ताकि ये आपके छोटे से छोटे स्पेस में आपके आ जाए, अपरेटस आ जाए। तो अगर हम देखें एक्चुअल डायग्राम जो होता है PotencioMeter का, उसको अगर हम बनाएं वो कुछ इस तरीके से होता है बच्चों, दिखेगा। तो बच्चों कुछ इस तरीके से होता है आपका एक्चुअल डायग्राम आपके पास PotencioMeter का, ये कुछ ऐसे कनेक्टेड रहता है। ये आपके पास स्ट्रिप्स होती हैं, कॉपर की स्ट्रिप्स होती हैं, तो इनके बीच में आपकी वायर्स क्या करी होती हैं बच्चे, फोल्ड की जाती हैं इस तरीके से कुछ, ये, ये इस तरीके से, इस तरीके से आपके PotencioMeter की वायर फोल्ड की जाती है। और एक एक, एक मीटर की वायर होती है, एक एक मीटर की वायर, चार मीटर की, तो अगर जैसे चार वायर्स है तो चार मीटर का PotencioMeter बन जाएगा। तो आपके पास एक टर्मिनल ये, इसके साथ अक्रॉस यहाँ से हम ऐसी बैटरी कनेक्ट कर देते हैं इसके ऐसे इस तरीके से ये, या हमें कोई रेजिस्टेंस कनेक्ट करना है तो हमने ये रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया इसके साथ, या आप कह रहे हैं आर स्मॉल आर रजिस्टर का रेजिस्टेंस हमने कनेक्ट कर दिया और इसको हम कनेक्ट करते हैं विद दिस, इस वाले टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर देते हैं कुछ इस तरीके से। और यहाँ से आपका कनेक्टेड होता है गैल्वेनोमीटर जो हमने आपको दिखाया था, गैल्वेनोमीटर। साथ ही में आपका अगर आपने एक बैटरी लगानी तो आप कनेक्ट कर सकते हैं, जिसका अगर आपने ईएमएफ निकालना है तो यहाँ से आप बैटरी निकालेंगे, ये इसका स्मॉल रजिस्टर आर, ये इसका EMF of the battery E, ये गैल्वेनोमीटर, और ये कनेक्टेड होगी विद द जॉकी जी। तो ये है आपका एक्चुअल डायग्राम ऑफ PotencioMeter। ये होती है आपकी कॉपर की स्ट्रिप्स, कॉपर की। तो कॉपर की स्ट्रिप्स को ऐसे फोल्ड करा जाता है, इसमें आपकी वायर्स, PotencioMeter की वायर ऐसे फोल्ड की जाती है इस फॉर्म में, ताकि कि आपके कम से कम स्पेस में आ जाए। तो इतने से थो-, छोटे से स्पेस में आपका पूरा PotencioMeter बन जाएगा। और इस टर्मिनल से आपकी जो बैटरी वी है, जिसका पोटेंशियल जो मेन सप्लाई होती है आपकी वी, तो ये यहाँ से कनेक्टेड होता है, इसके साथ कनेक्टेड है आपका रजिस्टर आर, सिमिलरली ये, और इस वाले पोटेंशियल, इस वाले टर्मिनल से आपका कनेक्टेड होता है ईएमएफ, जिसने, जिस सेल का आपने ईएमएफ निकालना है। साथ ही में इसका एक छोटा सा रजिस्टर इसके साथ galvanometer and with the connecting with the jockey. Jockey काम आएगी आपके स्लाइडिंग के लिए इसके ऊपर। तो इन वायर्स के ऊपर हम चलाते हैं जॉकी को।
This is the actual diagram of the potentiometer जो बुक्स में बना होता है जनरली। तो अब हम इसमें आगे पढ़ते हैं आपका सेकंड यूज, जो कि आपका यूज होता है in comparison the EMF of two cell. आपके पास दो सेल हैं, अगर आपको दोनों में से किसी भी एक का ईएमएफ निकालना है या कंपेयर करना है किसका ईएमएफ बड़ा है किसका ईएमएफ छोटा है, तो उसमें भी आपका PotencioMeter का यूज हेल्प लेते हैं। तो सेकंड केस हम वही पढ़ने जा रहे हैं in the use of comparison of the EMF of two cells. तो चलिए करते हैं। तो चलते हैं इसके सेकंड एप्लीकेशन की तरफ को, जो कि है आपका comparison of EMF of cell. तो हम दो सेल का यहाँ पे कंपैरिजन करेंगे with the help of PotencioMeter. तो कौन बड़ा है कौन छोटा है, या हम कह सकते हैं आप किसी भी एक सेल की वैल्यू निकाल सकते हैं with the help of second EMF। एक सेल का आप ईएमएफ निकाल सकते हैं with the help of second EMF। देखें अगर हम इसका डायग्राम दिखाएं आपको, तो सपोज ये आपका PotencioMeter है, ये आपकी सप्लाई है, मेन सप्लाई, मेन जो आपके, आपका जो पोटेंशियल प्रोवाइड करेगी, तो ये आपका बी हो गया जो पोटेंशियल से प्रोवाइड करेगी। ये हमने आपको ये आपको शो कर रहा हूँ मैं आपको PotencioMeter wire. Suppose this is your PotencioMeter wire, ये आपके एल लेंथ की PotencioMeter वायर है, इसको मैंने कनेक्ट किया है। देखिएगा ये आपके पास पहली, पहला, पहला सेल है जिसका ईएमएफ आपका ई वन है। लेट सपोज आपका ईएमएफ ई वन है इसका, इसको मैंने कनेक्ट किया है across a resistor, small resistor R one. Second आपके पास एक और मैंने आपके पास ईएमएफ की बैटरी सेकंड सेल हमने जो लिया है इसका आपका जो ईएमएफ है वो है आपके पास ई टू, और इसके, इसको कनेक्ट किया है अक्रॉस द रजिस्टर मैंने आर टू। और इसमें है आपके पास एक की इसके पास है, एक की इसके पास, दो की है, तो दो, एक की इसके पास की की वन है, के वन है, इसके पास की के टू है, और इसको हम कनेक्ट कर रहे हैं with the help of galvanometer. तो यहाँ पे हमारा गैल्वेनोमीटर है और ये है आपका जॉकी, जॉकी जो स्लाइड करने में काम आएगी। तो ये है आपका बेसिकली सिंबॉलिक डायग्राम, ये आपका सिंबॉलिक डायग्राम है, एक्चुअल डायग्राम मैंने आपको अभी दिखाया था इससे पहले PotencioMeter का। तो ये है आपका सिंबॉलिक डायग्राम, ये हम इस डेरिवेशन को सॉल्व करने के लिए हम इसका सिंबॉलिक डायग्राम बना रहे हैं। तो इसमें हम पहला केस ये लेते हैं कि अगर आपका की के वन क्लोज्ड है, के वन आपकी की क्लोज्ड है, आपने ये क्लोज्ड है, और के टू की जो है आपकी ओपन है, ये आपकी खुली है, इसका मतलब ये वाला सर्किट आपका ओपन है जबकि ऊपर वाला सर्किट आपका क्लोज्ड है। तो ये वाला सर्किट ओपन है तो इसका मतलब इस वाले सर्किट में आपका कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। जो भी आपका नल डिफ्लेक्शन हम निकालेंगे वो इस वाले सर्किट से, ऊपर वाले सर्किट से निकालेंगे। तो अगर हम निकालें, अगर आपका के टू ओपन है और के वन क्लोज्ड है, तो अगर हम पहला केस लें, here in first case K one is closed, is K one key is closed and K two is open. अगर हम इसकी बात करें तो इससे अगर हम नल डिफ्लेक्शन निकालें या नल पॉइंट निकालें, सपोज हम कह रहे हैं आपका ये वाला क्लोज्ड है तो आपका लेट आपका जो नल पॉइंट है दैट इज एल वन दूरी पे आया आपके पास, जो आपके पास नल डिफ्लेक्शन आया वो आया आपके पास एल वन दूरी पे। तो अगर इसके अक्रॉस अगर हम पोटेंशियल ड्रॉप लिखें तो वो कितना होगा, that is potential gradient times of L one, यानी पोटेंशियल ग्रेडियंट था आपका बच्चों V upon L, potential gradient into L one, और ये किसके बराबर होगा आपका E M F, E M F of the cell के बराबर। ये हमने देखा था बच्चों पहले भी, ई वन, ये आपकी light, this is your first equation. अब सेकंड केस में हम क्या कर रहे हैं, अब हम लेते हैं सेकंड केस। सेकंड केस में आपकी इस बार के टू क्लोज्ड है, K two is closed and K one is open. K one की आपकी ओपन है, यानी ये वाली आपकी की इस बार खुली है, के वन खुली है और के टू वाली बंद कर दी। तो इस वाले सर्किट का कोई मतलब नहीं रहा। तो हम जो नल डिफ्लेक्शन निकाल रहे हैं इस वाली, इस वाले सर्किट से निकाल रहे हैं नल डिफ्लेक्शन। तो इस केस में आपका अगर हम पोटेंशियल ड्रॉप निकालें फिर से, तो अगर हम निकालें इसको V upon L times of, तो इस बार अगर हम सपोज कह रहे हैं, अगर आपकी पहले केस में अगर आपकी लेंथ नल डिफ्लेक्शन आया आपका एल वन पॉइंट दूरी पे, तो इस बार अगर हम माने कि आपका जो नल डिफ्लेक्शन है वो जे डैश पे मिला आपको, जे डैश पे, J dash is your point या that point when null deflection is obtained when your K two key is closed. तो सेकंड में आपको जरूरी तो नहीं है आपको सेम पॉइंट पे मिलेगा, हो सकता है आगे पीछे मिल जाए। सपोज जे डैश पे आपको सेकंड नल पॉइंट मिल रहा है इस बार, तो let this length is your L two, हम इसको ले रहे हैं लेट, यह आपका एल टू पॉइंट पे मिला आपको second null deflection when your K two key is closed. तो इस केस में अगर मैं लिखूंगा इसको V upon L times of L two, और ये इस बार इसके ई एम एफ के बराबर हो जाएगी E two, E two E M F के बराबर हो जाएगी। This is your second equation. अब सिंपल अगर हमें कंपैरिजन करना है तो आप क्या कर लें, इक्वेशन फर्स्ट को इक्वेशन सेकंड को से हम डिवाइड कर लेंगे और हमें कंपैरिजन हो जाएगा। तो अगर हम डिवाइड करें तो देखिएगा, अगर हम इक्वेशन फर्स्ट को डिवाइड करें इक्वेशन सेकंड से तो हमें मिलेगा बच्चों, देखिएगा, देखिएगा यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ मैं, तो V upon L, V upon L से कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ मिलेगा L one upon L two, L one upon L two equal to E one upon E two. तो ऐसे आप कंपेयर कर सकते हैं the E M F of the cell. तो this is the relation between and the length, null deflection की लेंथ पे। तो ऐसे आप अगर आपके, आपको एक की वैल्यू आपके पास नोन है, एक की अननोन है, सपोज आपको ई वन पता है, ई टू नहीं पता, तो दोनों का आप नल डिफ्लेक्शन निकाल सकते हैं, वहां से आपको किसी भी एक की वैल्यू निकल जाएगी आपके पास। ई टू पता है तो ई वन निकाल लेंगे, या ई टू नहीं पता है तो ई वन निकाल लेंगे। ई टू पता है तो ई वन निकाल सकते हैं, या ई वन पता है तो ई टू निकाल सकते हैं। तो this is the comparison of the E M F of cell. तो ये आपका सेकंड एप्लीकेशन था इसका। आई होप सो आपको ये समझ आया हो। अब हम चलते हैं इसके third application, that is your to determine the internal resistance of the cell. Second हम देखेंगे इसका इंटरनल रेजिस्टेंस निकालने का एप्लीकेशन। तो चलते हैं अब इसके थर्ड एप्लीकेशन यानी third use of the PotencioMeter पे। तो ये है आपका to find the internal resistance of the cell. Cell का इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है वो फाइंड करने में ये मदद करता है हमारी। तो हम निकाल सकते हैं इसके हेल्प से इंटरनल रेजिस्टेंस। तो फिर से हम सिंबॉलिक डायग्राम दिखाते हैं आपको PotencioMeter का। तो आपके पास डायग्राम अगर हम आपको दिखाएं तो ये आपके पास बैटरी थी, ये आपके पास मेन बैटरी है, इसका पोटेंशियल V है, इसको हमने कनेक्ट किया है with across a PotencioMeter wire. तो ये है आपकी PotencioMeter वायर, एल लेंथ की हमने ली है PotencioMeter वायर, थोड़ी को मोटी सी दिखाता हूँ मैं आपको। This is your wire, PotencioMeter wire.
जिसकी लेंथ आपकी एल है। अब इसको अगर हम कनेक्ट कर दें, इसको अगर हम कनेक्ट कर दें विद अ बैटरी जिसका ई एम एफ ई है और इंटरनल रेजिस्टेंस इसका इस बार मैंने देखा है आपको small R is your internal resistance, इस बार स्मॉल are आपका इंटरनल रेजिस्टेंस है। और इस वाले को हमने कनेक्ट किया है अक्रॉस एक्सटर्नल रेजिस्टर, एक हमने एक्सटर्नल रेजिस्टर के अक्रॉस भी इसको हमने कनेक्ट किया है। R capital R is your external resistance. और ये आपके पास की है, इसको हमने कनेक्ट किया है कुछ इस तरीके से, ये की है, साथ ही में ये galvanometer and this is your jockey. तो ये है आपके पास सेटअप। तो ये ई है, इस ई एम एफ का हमें इंटरनल रेजिस्टेंस आर निकालना है। R is your external resistance, key this is your key, और इसको हमने कनेक्ट किया है this circuit with a galvanometer and jockey. तो जॉकी से हम निकालेंगे नल पॉइंट। तो इसमें अगर हम बात करें तो पहला केस हमें लेते हैं कि इसमें फिर से अगर आपके पास के की क्या है, ओपन है, अगर ये वाली की अगर मैं ओपन कर दूं, इफ की के इज ओपन, तो अगर की के वन के वाली आपकी अगर खुली है की, तो जो भी हमें नल डिफ्लेक्शन मिलेगा तो वो मिलेगा थ्रू ई एम एफ ई। तो इस वाले के थ्रू हमें मिलेगा नल डिफ्लेक्शन। तो अगर हम इसकी बात करें तो अगर आपके पास की ये वाली ओपन है तो हमें नल डिफ्लेक्शन, हमें सपोज कह रहे हैं हमें जो नल डिफ्लेक्शन मिला इस बार मिला एल वन दूरी पे हमें नल डिफ्लेक्शन मिला। Suppose at the distance of L one हमें जो मिला आपके पास नल डिफ्लेक्शन मिला, जो कि ने उस पॉइंट पे आपका करंट आपका उस पॉइंट पे इस वाले सर्किट में आपके पास जीरो था, यानी नल डिफ्लेक्शन शो हुआ। तो let that null deflection obtained is at L one. तो अगर हम इसमें बात करें तो हम लिखेंगे potential gradient V upon L times of L one, ये होगा आपके इस वाले के ई एम एफ के बराबर, तो that would be equal to E. तो ये आपके let this is your first equation. तो अब हमने क्या करा, इस वाली की को भी अब हमने क्लोज कर दिया। तो नाउ के, नाउ सेकंड केस में नाउ की के इज क्लोज्ड, के हमारी क्या हो गई, क्लोज कर दी हमने। अच्छा, अगर हमने इसमें की क्लोज कर दी तो इस बार आपके इस वाले सर्किट में आपका करंट फ्लो करेगा। देखिएगा इस वाले सर्किट में तो आपका करंट फ्लो करेगा, मतलब इस ये जो ये हमारा ये सर्किट है, ये वाला जो लूप है, सपोज हम कह रहे हैं loop A B C D, इस loop A B C D में आपका करंट फ्लो करेगा, जबकि इस वाले में, इस वाले में, इस वाले सर्किट में आपका कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा, क्योंकि ये शो करेगा डिफ्लेक्शन पॉइंट, जबकि इस वाले सर्किट में आपका अभी भी करंट होगा। नल पॉइंट क्यों आता है बेसिकली, क्योंकि इस पॉइंट का पोटेंशियल और इस पॉइंट का अगर पोटेंशियल सेम है हम कह रहे हैं, तो उस केस में आपका मिलता है नल डिफ्लेक्शन। जबकि गैल्वेनोमीटर में कोई भी आपका करंट फ्लो नहीं करेगा, जबकि इस वाले सर्किट में ही आपका करंट फ्लो करेगा, तो एक है सेपरेट सर्किट की तरह काम करेगा। तो लेट हम कह रहे हैं सपोज इसमें जो आपका करंट फ्लो कर रहा है that is your I, I current flow कर रहा है, इसमें हमने की क्लोज करी है, और हमें जो यहाँ से नल डिफ्लेक्शन हम जो फाइंड कर रहे हैं, हम यहाँ से अगर नल डिफ्लेक्शन फाइंड करें, लाइट जो हमें इस बार जो नल डिफ्लेक्शन मिलेगा that is at J dash, J dash point पे हमें नल डिफ्लेक्शन मिल रहा है और ये मिल रहा है आपका एल टू दूरी पे। इस बार जो लेंथ है आपकी that is your L two, तो एल टू दूरी पे मिला। तो अगर हमारी की क्लोज्ड है तो हमें जो नल डिफ्लेक्शन मिलेगा, हमें जो मिल रहा है, हम कह रहे हैं let this is at L two, तो हम लिखेंगे यहाँ पे V upon L times of L two equal to, अच्छा इस बार क्या आपको पोटेंशियल, जो आपके पास पोटेंशियल मिलेगा दैट इज ई, ई मिलेगा क्या हमें पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर? नहीं, तो हम कहेंगे नहीं मिलेगा, क्योंकि देखिए अगर हम इसकी बात करें तो इस बार इस सर्किट में आपका करंट फ्लो कर रहा है, इससे पहले तक आपका करंट फ्लो नहीं कर रहा था, इस वाले सर्किट में आपका इससे पहले तक करंट फ्लो नहीं कर रहा था, जिसके कारण आपके पास जो इसकी जो वैल्यू थी that was equal to E, EMF of the cell के बराबर थी, लेकिन इस बार ई के बराबर नहीं होगी क्योंकि इस बार करंट फ्लो कर रहा है, तो इसके अक्रॉस आपका पोटेंशियल ड्रॉप आएगा, तो इस पॉइंट के अक्रॉस आपका पोटेंशियल ड्रॉप आएगा। तो अगर सपोज हम कह रहे हैं यहाँ पे आपका ईएमएफ ई है, suppose this is your bad potential V, यहाँ पे अगर जीरो पोटेंशियल है तो यहाँ पे अगर आपका वी पोटेंशियल है तो इसके अक्रॉस अगर मैं पोटेंशियल की बात करूँ तो यहाँ पे जीरो होगा, जीरो है। अगर मैं यहाँ पे ई कह रहा हूँ, अगर इस बैटरी का ईएमएफ ई है तो यहाँ पे ई रहेगा आपका ईएमएफ। अगर यहाँ पे रजिस्टर आया है, रजिस्टर आया तो पोटेंशियल ड्रॉप आएगा। तो इस पॉइंट पे जो आपके पास पोटेंशियल ड्रॉप आएगा, इस पॉइंट पे जो पोटेंशियल ड्रॉप आएगा that would be E minus I R, क्योंकि इस बार करंट फ्लो कर रहा है, आई करंट, आई करंट है सर्किट में, अभी तक का आई करंट फ्लो नहीं कर रहा था सर्किट में, तो due to this current flowing आपका ईएमएफ में कुछ ना कुछ ड्रॉप आया, तो this drop is your I R. तो हम लिखेंगे ये आपका ई के इक्वल ना होके E minus I R times होगा। This is your second equation. तो अब हम क्या कर सकते हैं, बेसिकली यहाँ से करंट की वैल्यू निकाल लें आप। तो करंट है by the Ohm's law I equal to V upon R, V upon R. Current निकालें इस वाले सर्किट में तो वी है आपका ई, इस वाले सर्किट में अगर हम करंट निकालें तो ई पोटेंशियल जो बैटरी ने दिया E upon total resistance, resistance आपके पास एक इंटरनल रेजिस्टेंस आर है ई एम एफ ई का, और external resistance R, total resistance R plus R. तो आपके पास जो करंट आया that is your E upon R plus R. तो इसको उठा के आप इस वाले इक्वेशन में पुट कर लीजिए, सब्स्टिट्यूट कर लीजिए। अगर आप इसको रखें तो आपके पास ये बन जाएगा V upon L times of L two equal to E E minus I की जगह पे E over R plus R रख सकते हैं into R one into R into R तो आपके पास ऑलरेडी है, तो टाइम्स ऑफ आर. तो ये बन गया आपके पास रिलेशन। तो V upon L into L two equal to E minus E R upon R plus R. आपके पास ये रिलेशन बन जाएगा। अगर हम इसको खोलें तो बेसिकली ये है ई अपॉन आर, ये इसके तो E minus E R upon R plus R है आपके पास। तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो लेट हम इसको इक्वेशन सेकंड मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं। तो इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन टू को अगर हम डिवाइड करें तो हमारे पास ये मिलेगा बच्चों, दिखेगा। अगर हम फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड करें तो वी अपॉन एल से वी अपॉन एल आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, आपको मिलेगा L one upon L two. देखिए वी अपॉन एल से V L upon L cancel हो रहा है आपका, आपको मिलेगा L one upon L two, L one upon L two equal to, यहाँ पे आपके पास ई है, ई अगर हम यहाँ से कॉमन ले लें, अगर यहीं से अगर हम कॉमन निकाल लें बाहर को, तो ये बन जाएगा E into one minus R. अगर हम यहाँ से कॉमन बाहर निकाल लें ई, तो ये बन जाएगा आपके पास one minus R over R plus R. तो ई से ई भी कैंसिल हो जाएगा आपके पास। तो आपके पास जो रिलेशन बनेगा ये फाइनली बनेगा आपका वन अपॉन, अच्छा ये आपके पास आर है, one minus R upon R plus R. तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो फाइनली अगर हम इसको सॉल्व करें तो बन जाएगा हमारे पास, देखिए अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो अगर इसका हम कॉमन एलसीएम लेते हैं तो ये ऊपर हो जाएगा आपके पास, यहाँ से हो जाएगा आपके पास ये आर अपॉन आर, रेसिप्रोकल में R upon R, R plus R minus times of R. तो ये आर से आर कैंसिल हो गया, तो आपके पास बनेगा यहाँ से बच्चों L one upon L two equal to R plus R upon capital R. तो अगर आपके पास ये रिलेशन रह जाएगा तो ये आपका बेसिकली ऊपर चले जाएगा, ये वाला डिनोमीटर आपका ऊपर चले जाएगा, तो R plus R upon R. तो आपके पास अगर हम यहाँ से स्मॉल are निकालें, स्मॉल are की वैल्यू निकालें अगर हम यहाँ से, तो स्मॉल are मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, स्मॉल are आपको निकलेगा यहाँ से कुछ इस तरीके से, R times of L one by L two minus times of one. तो this is your internal resistance. तो इंटरनल रेजिस्टेंस आप ऐसे निकाल सकते हैं, R times of L one upon L two minus one. देखा आपने कितना इजी था आपके पास इंटरनल रेजिस्टेंस निकालना with the help of PotencioMeter. तो आप किसी भी सेल का internal resistance with the help of PotencioMeter easily निकाल सकते हैं। तो this was all about your PotencioMeter. ऐसे ही आप पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। तो I hope so ये आपको टॉपिक समझ में आया होगा PotencioMeter कैसे हमने इस बड़े से कॉम्प्लेक्स के टॉपिक को बिल्कुल मसल के रखा। तो ये था। आ, होला, हालांकि आपको बहुत हौच पोच लग गई होगी इसमें, तो आप स्टेप टू स्टेप करते रहें, जैसे जैसे मैंने स्टेप टू स्टेप करा आप मेरे साथ साथ आप भी नोट करते रहिएगा, करें अपनी कॉपी में, कि काफ़ी ज़्यादा हौच पौच हो जाती है, फिर आपकी पूरे बोर्ड भर जाता है आपका। तो मिलते हैं आपको अब अपनी अगली वीडियो पे, तब के लिए धन्यवाद।